जमीन का पेपर जो है वो है लेकिन जमीन पर कबजा नहीं है जमीन पर कबजा प्राप्त नहीं हुआ है इनका भी जमीन है और ये जमीन का पेपर इनके पास है लेकिन कबजा जो है अभी किसी और के पास है क्या कहता है कानून, क्या फैसला हुआ है सुप्रिम कोट का, कैसे आप ये जमीन से कबजा खाली करवा सकते हैं, कबजा वापस प्राप्त कर सकते हैं, माल लेते हैं अगर ये खेती वाली जमीन है, तो इससे तो कहीं न कहीं है, तो खाली ही है, यानि अब पहले किसी दूसरे क कबजे में था अब आपके कबजा में ये जमीन केसे आएगा इसका क्या परक्रिया है देखें पेपर है का मतलब यही हुआ कि जो बैक्ती है जो बैक्ती आज दाबा कर रहा है उसके पास जमीन के कागजात मौजूद हैं अब कागजात के तौर पर जमीन का खतियान हो सकता है जमीन का सेल्डिड हो सकता है जमीन का रसीद हो सकता है लेकिन अगर यहाँ पर बात करें तो हमारा कानून क्या कहता है सुप्रेम कोट के एक फैसले में कहा गया कि Mutation Entry does not confer any right Title यहाँ पर की बात करें तो कोई भी बैक्ती जो है कि अगर वो आपकी प्रोपर्टी का Mutation करवा लिया है यानि Mutation में अपना Entry करवा लिया है तो उसको कोई अधिकार नहीं है कि वो Title का यहाँ पर दावा कर सकता उसके फेवर में यानि कभी भी एक तरह से आप Judgment नहीं हो सकता उसके फेवर में कभी भी फैसला नहीं हो सकता इसलिए नहीं होगा कि अगर कोई व्यक्ती जमीन का रसीद कटा लिया तो रसीद के तोर पर वो जमीन मालिक जो है यहाँ पर जमीन का मालिक बनने का दावा नहीं कर सकता तो ये जो तीसरा पेपर अगर आपके पास है, जमीन का पेपर अगर पासमे है, लेकिन कबजा नहीं है, जो भी नहीं है, तो इस पेपर के अधार पर तो आप कुछ थाबित नहीं कर सकते, यानि आपके पास ऐसा डॉक्मेंट होना चाहिए, जिससे प्रोपर्टी का टाइट जो है वो साबित हो यानि अगर आप प्रोपर्टी का टाइटल जो है अपने साबित नहीं कर सकते हैं आप ये साबित नहीं कर सकते हैं आप उस प्रोपर्टी के मालिक हैं तो आप जो है यानि कहने का मतलब है कि आपको कोई अधिकार नहीं है को समपत्ती को आप उस पर जो है सरकार के द्वारा अगर आपके पिता को आपके दादा को या आपके परदादा को या अन कोई जो आपके पुर्बज हैं उनके नाम से अगर प्रोपर्टी का खतियान है तो ये इस डॉकुमेंट से आप प्रोपर्टी का यहाँ पर टाइटल साबित कर सकते हैं दूसरी जो यहाँ पर document है वो है salded अगर जो यहाँ पर माल लेते हैं आपके पुरबज या आपके द्वारा आपके पिता के द्वारा property को खरीदा गया है तो salded होना चाहिए और इस document के अधार पर अगर आपका mutation हुआ है तो आपको अपनी property को वापस प्राप्ट करने से कोई नहीं रोख सकता है इसलिए कि इस property पर अब आपका कानूनी अधिकार है और ये अधिकार आप प्राप्ट कर सकते हैं कबजा बिबाद के मामले में जो है यानि कबजा करने वाले को हमारा कानून जो है एक अधिकार देता है वो है adverse position का अब ये जो यहाँ पर अधिकार है वो ये अधिकार है कि कबजा करने वाला जो है वो भी आए तरह से civil court जा सकता है civil court में जाकर वो आपके उपर case कर सकता है वो मालिकाना हक का दावा कर सकता है यानि ऐसा होता है कि आप पर वो एक तरह से जो यहाँ पर कहें वो दावा कर सकता है आपके उपर कि हम इस property के मालिक है जबकि उसके पास कोई कागजात नहीं है लेकिन उसके पास यहाँ पर वो सिर्फ कबजा है और कबजा के अधार पर वो आप पर आरोप लगा सकता है और वो दावा कर सकता है अब ये बात की बात है कि फैसला किसके पक्ष में होगा लेकिन हमारा कानून ये कहता है कि कानूनी तौर पर प्रोपर्टी का असली मालिक वही कहलाएगा जिसके पास प्रोपर्टी का पेपर है इसको अधिकार है ये एडवर्स पजिसन का दावा कर सकता है कोट जा सकता है मालिकाना हक का दावा कर सकता है अब हर situation देखने के बाद depend करता है कि फैसला किसके पक्ष में आएगा लेकिन अब यहाँ पर हमारा कानून क्या कहता है यानि हमारा अधिकार ये कहता है कि कानूनी तोर पर कोई भी property है इसके मालिक का पहचान कैसे किया जाएगा जिसके पास property का कागजात होगा जिसके पास property का paper होगा कानूनी तोर पर property का मालिक वही कहलाएगा अगर आपके पास property का paper नहीं है तो आप यहाँ पर property के मालिक नहीं है यानि कोई भी अगर property खड़िदने भी आएगा तो क्या देखेगा कि ये देखेगा कि इस पर किसी परकार का विवात तो नहीं है और साथ में सबसे पहले तो ये ही देखता है कि इस जमीन का कागजात कहां है कौन-कौन सा कागजात है उसका mutation हुआ या नहीं हुआ उसका रसीद कट रहा नहीं कट रहा है विक्रेता जो बेचने वाला है जो जमीन मालिक होने का दावा कर रहा है उसके पास अधिकार है कि नहीं वो बेच सकता है ये तमाम दस्तावेज जो है वो खरिदार सबसे पहले देखते हैं यानि अगर बात करें सबसे पहले तो सब प्रोपर्टी का असली मालिक तो वही कराने वाला है जिसके पास कागजात है अब देखें यहाँ पर तो यही तरीका है इसी तरीके से आप अपना अधार जो है यानि आप अपनी प्रोपर्टी जो है वो प्राप्त कर सकते हैं आसा करते हैं वीडियो अच्छा लगाओ का वीडियो लाइक जरू करने हैं चैनल को पहली बार देखने हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन हो उसको जरू दबाले मिलते हैं वीडियो में तब तक किलेजेएं